अज़ान रहीम असलाम अलेकम आज हम चिली चीज नगट बनाएंगे उसके लिए मैंने दो मीडियम साइज के आलू लिए हैं वन कब मैंने चीज लिए हैं मौजरेला एंड चदर हैलोपीनो मैंने लिए हैं 4 टेबर स्पून बार्टर के लिए हम यूज करेंगे 4 टेबर स्पून मैंने ब्लें फ्लावर लिया है 4 टेबर स्पून कॉर्न फ्लावर लिया है 1 टेबर स्पून मैंने चिली लिया है रड़ी चिली पॉर्डर चिली फ्लेक्स मैंने 1 टेबर स्पून मैंने ओल लिया है गार्लक पॉर्टर मैंने 1 टेबर स्पून मैंने नमक लिया पहले मैं आलू को काट लूँ है इस तरह से ब्रिक ब्रिक अब मैंने काट के रख लिये हैं मैंने पहले इसको बॉइल किया था आलू बॉइल है अब मैं हेलो पीनो को ब्रिक करूँगी हेलो पीनो को ब्रिक अब मैं इसमें डाल दूँगी आखी तरह से इसो साथ करेंगे अब मैं मैं इसमें चीज डालूऊँगी वन का मैं इसमें नमक डालूंगी, अब इसको मैं अच्छी तरह से मिक्स काल दूँगी, मैंने अच्छी तरह मिक्स काल लिया है, अब मैं इसके नगट बढ़ाऊंगी, थोड़ा सा इतना से लेके, आप अपनी हसाब से शेव देज सकते हैं, जिस तरह आप चाहें, मैं इस तरह बनाऊंगी, इस तरह बना के मैं सारे रख लूँगी, मेरे नगट रेड़ी हो गया है, अब मैं इसके लिए बाटर बनाऊंगी, जिसमें मैं प्लीन फ्लावर डालूँगी, फोर टेबल स्पून, फोर टेबल स्पून कॉन फ्लावर है, अच्छे तरह से इसको साफका दोंगी, रेड चिली पोडर, हाफ टीजपून, नमक वाटर टीजपून, ये लेसन का पौडर है, ये भी हाफ टीजपून है, अब मैं इसको मिक्स करूंगी, मैं तोड़ा तोड़ा बनी डालगे, इसका बाटर बनालोंगी, जिसका बाटर बनालोंगी, ह मैं आर बनालोंगी, मैं अजहे हैं, मैंने गार्लिक पॉडर इसमें डालना है अगर आपके पास नहीं है तो आप पेस्ट भी डाल सकते है पतलासा बनाना है बाटक इसको अच्छी तरह मैं मिक्स करूंगी इसमें लंस में होने चाहिए अब इसमें मैं और डालूंगी बान टेबर स्पूंगी इसको मिक्स करूंगी अच्छा करासी इस तरह रनी साब होना चाहिए बाटल यह मेरे बास ब्रेड क्राम है इसमें मैं चिली फ्लेक्स डालूंगी हाफ टीश्पूंगी अब हम एक एक को ठाएंगे इस तरह बाटर में कोट करेंगी ठाके इसको अब ब्रेड क्राम लगाएंगे दूसरे हाथ से इस तरह करके जाएंगे थोड़े से करके फिर मैं और में डालूंगी अब मैं इसको और में डालूंगी इसको तीन से चार मिनिट के लिए मैं फ्राई करूंगी अब मैं इसको टन करूंगी तीन से चार मिनिट हो चुके हैं अब इस बच्छे भी तीन से चार मिनिट करूंगी अब इसको टन करूंगी इसी तरह से बाकी जीनि मिना लिए मेरे चिली चीज नगर डैडी है मेरे रेस्पी अच्छी लगे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेर करें दौाओं में याद रखिए बहुत सारी दौाओं के साथ आला हाफस्थ